ग्रहन अक्षटर तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी क्रश्न हमारे यूटीब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत थे मैं हूँ आपके साथ आचारेधर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल ये राशीफले 28 सितंबर 2021 मंगलवार का दिन है आश्मिन महा के कृष्ण प्रक्ष की सब्तमी तिती रहेगी इसी दिन सब्तमी का शाद्ध संपन्न होगा तथा महालक लक्षमी वरत की कठा भी इसी दिन सुनी जाती है तथा अधिक जानकारी करना चाते है तो हमारे चैनल पर हमने आपके लिए अन्य वीडियो प्रस्तूत किये हैं उनको आप जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा महलक्ष्मी वृत में चंद्रोदाई के समय विशेईस पूजन अर्चन किया जाता है चंद्रोदाई जो की रात को 10 बज करके 45 मिनिट पर होगा अलगी चंद्रोदाई का समय अलग-अलग शहरों में अलग-अलग समय पर हो सकता है म्रक्षिरा नामक नक्षत्र होगा तो गुण खा करके यात्रा आरंब कर सकते ही राहुकाल जो की दो पर तीन बजे से शुरू हो करके साड़े चार बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुभ, मंगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णय आप अपने ख्रित्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के नुसार कर सकते ही क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूर्य देव जो की कन्या राशी में वहीं चंद्रमा की यदि हम बात करें तो वो मितुन राशी में होंगे मंगल ग्रह कन्या राशी में, बुद ग्रह तुला राशी में, देव गुरु व्रहस पती मकर राशी में, शुक्र ग्रह तुला राशी में, शनी देव मकर राशी में, राहू व्रशत तथा केतू व्रश्चिक राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक रह गोचर के नुसार मेश, कर, ककन्या, व्रश्चिक, मकर और मीन ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशा लेने वाली है दिन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा धनलाप के सांसरत का रिक्षित्र में उन्नती तथा प्रगती के उत्ताम और उसर प्राप्त हो सकते हैं तो अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशिवालों का देनिक राशिफल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंते तक जरूर देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस समय आपकी सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्धी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भैरुपूर सदुपयोग करे रिस्तेदारों तथा संबंदियों के साथ संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविष्य शंबंदी महत्वपूर्ण योजनाय बनेगी प्रापर्टी या पैत्रिक संपत्ती संबंदी कोई कार्यदी रुकावट आ रहा है तो उसकी रुकावटे समाप्त हो जाएगी भाईयों तथा मित्रों से वेचारिक मधवेद उत्पन नहो सकते हैं इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशबरासी की राजनितिक तथा सामाजिक कारियों के परती आपका रुजान ब जाएगा विद्यार्थियों को अपनी पड़ाई के प्रती गंभीर रहना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप छट के उपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आ अपने अंदर आप महसूस करेंगे अर्थिक व्यवस्थाओं संबंदित महत्वण निर्णय लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है लेकिन कोई भी कार्य भाउकता वश बिल्कुल न करे बुद्धि मत्ता तथा चतुराई से आपको प्रत्यक कारी करना चाहिए और उपाई क अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्यपूर्ण तथा उच्पदासीन व्यक्तियों के साथ आपका समय व्यतित होगा इसे आपके मैं सम्मान में व्रद्धि होगी तथा नई उपलब्धी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय विरोधी भी आपके कोई भी महत्यपूर्ण काम करने से पहले संबंदित योजनाओं पर दोबारा विचार अवश्य करें जरासी चूक आपके लिए परिशानी का कारण बन सकती है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में सफेद खूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शु देने में आपको जो है अधिक समय व्यतित होगा आर्थिक स्थिती बहतर रखने के लिए बजट बना कर चलना आती अवाश्यक होगा किसी नए व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी नए आव्यापार नई नोकरी या नए काम की आप शुरुआत कर सकते हैं जो काम आप शुर कोड केज अस्वा प्रापर्टी से संबंधित रुके हुए काम आपके पक्ष में हो जाएंगे और फैसला आपके पक्ष में आएगा जैसे आपको बहुत जो है मानसिक शांती प्राप्त होगी रिष्टदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरन किसी भी प्रकार की कागजी कारवाई करते समय बहुत अधिक सावधानी बरते चोटी सी गलती से बहुत अधिक धन हानी हो सकती है बहतर होगा कि इन गतिविधियों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी योजनाओं को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाय को हरी सबजी आ हरी घांस खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो की छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की आवाज को अवश्य सुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबू तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा मैंगलिक कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी तथा रिस्तदारों की आवाजा ही आपके घर में रहेगी आपकी लापरबाही की वज़े से किसी नजदी की रिस्तेदारों के साथ संबंद आपके खराब हो सकते हैं इसलिए बहुत अधिक चोकरना रहने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलह को नजर अंदाज न करे उपाई के रूप में चावल का डान ग अंसिक सुकुन देगा सांथी समाज में आपका मान सम्मान तथा रुतबा भी बढ़ने वाला है इस समय अपने लक्ष के प्रती आप पूर्ण रूप से एकागर्चित तथा गंभीर रहे सफलता आपका अवश्य ही प्राप्त होगी वाहन खरीदने की योजना यदी आप करना चाहिए और आर्थिक मामले अभी पूर्वहत रहेंगे अनावश्य खर्चों पर कटोदी करें तथा धैर ये बना करके रखे और कर्ज यदी आप लेने जा रहे हैं तो उसको भी आपको कुछ दिनों के लिए रोक करके रखना चाहिए उपाई के रूप में यदी आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आपको शारीरित तथा मानसिक शुकून पाने के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविदियों में कुछ समय व जक्ति विशेश से आपका विचारिक मदभेद उत्पन न हो सकता है ध्यान रखे सावधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णु जी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आ प्राप्ती होगी जिससे उनका होसला और आत्मेश्वास और अधिक बढ़ेगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात कर करके रखना अति आवश्यक है आर्थिक रूप से कुछ परिशानिया उत्पन होने से चिंता रहेगी परंतु यह ताथका लिखे इसलिए ज़्यादा परिशान होनी के उशकता नहीं है कुछ समय बात सब कुछ ठीक ठाक और सामन्य हो जाएगा कारोबार में आपको जी के मंदिर में यडियाप सिंदूर और लाल फूल तथा एक नारियल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की दिन चरिया में कुछ परिव नकारियों में आप समय वतीत करेंगे इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी पारिवारिक महोल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से खुशी भरा समाचार आपको मिल सकता है और उपाय के रूप में पीले चंदन का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबित करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभश्य कर लीजिए आपको रापके पूरे परिवार को सादर जैसी क्रश्न सादर धन्यवाद